नमस्कार दोस्तों, आप सबके पास, काफ़ी लोगों के पास इनकम टैक्स एक मैसेज आ रहा होगा जिसमें बोला जा रहा होगा हाई वैल्यू ट्रांजैक्शन कुछ है तो आप e-campaign में जाइए और उसके अगेंस्ट आपका रेस्पॉन्स सबमिट करिए। तो दोस्तों उस मैसेज से आपको बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि उसका रेस्पॉन्स आपको कैसे सबमिट करना है, क्या वो मैसेज जो आपके पास आया है वो सही भी है या गलत है आपके लिए, अगर गलत है तो आपको क्या करना है और क्या इसका रिप्लाई आपको देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। तो बने रहिए दोस्तों वीडियो के एंड तक। वीडियो के एंड तक मैं आपको हर एक क्वेश्चंस का जवाब देने की कोशिश करूंगा। और हाँ, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सबसे पहले आप subscribe कर लीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें ना भूलें आप। तो बढ़ते हैं दोस्तों हम हमारे वीडियो की तरफ। तो डेफिनेटली आप में से काफ़ी लोग वो होंगे जिनके पास ये मैसेज आएगा जो इस वीडियो को देख रहे होंगे। दोस्तों आगे भी ऐसा कुछ मैसेज आता है, ऐसी कोई इनकम टैक्स रिलेटेड अपडेट आती है तो हम हमारे चैनल पर लाके आपको जरूर उससे अवगत कराने की कोशिश करेंगे और आपके जो भी डाउट्स है वो हम दूर करने की हंड्रेड परसेंट कोशिश करेंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको आपके इनकम टैक्स पोर्टल पे लॉगिन करना। आपको सबको पता है income tax India dot G O V dot in पे जाके आप लॉगिन कर सकते हैं। आपको आपका पैन नंबर डालना है, आपको आपका पासवर्ड डालना है, फिर नीचे आपको यहाँ पे कैप्चा डालना है। कैप्चा डाल के आप लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन जैसे ही करोगे आप, ये हम लॉगिन कर रहे हैं आपके सामने। लॉगिन करने के बाद आपको जो कंप्लाइंस वाला ऑप्शन ऊपर दिख रहा है, जी हाँ, ये लॉगिन आपका पोर्टफोलियो कंप्लाइंस में आपको नीचे फर्स्ट टैब कंप्लाइंस पोर्टल दिख रही है, आपको कंप्लाइंस पोर्टल टैब पे जानी है। ये आपको अब रिडायरेक्ट करेगा कंप्लाइंस पोर्टल पे, आपको कंफर्म करना है। जैसे आपने कंफर्म किया ये आपको किसी और पोर्टल पे लेके आ गया है। आपको यहाँ पे ये जो डायलॉग बॉक्स दिख रहा है इस पे आपको ओके करना है दोस्तों। जैसे आप ओके कर रहे हो आपके सामने ये कंप्लायंस पोर्टल आ गया है। अब इसमें देखिए e-campaign बोल के जब आपके पास मैसेज आ रहा था, यहाँ पे भी e-campaign में यहाँ पे ये नोटिफिकेशन शॉर्ट ऑफ दिखा रहा है कि भैया एक अनरीड मैसेज, अनरीड नोटिफिकेशन है। ये तीन तरह के ट्रांजेक्शन आपको यहाँ पे दिखा रहा है, e campaign, e campaign for significant transaction, for non filing of return, for high value transaction. तो अभी हम देखते हैं नीचे फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस में पेंडिंग दिखा रहा है कि कुछ ना कुछ पेंडिंग जरूर है। तो e-campaign पे सबसे पहले आपने देखा एक बना हुआ आ रहा था रेड में, मतलब कुछ आपके पास ड्रॉप बॉक्स में, आपके इनबॉक्स में कुछ आया हुआ है जो आपने अभी तक ओपन नहीं किया, इसलिए वहाँ पे रेड का सिग्नल आ रहा था। अब हमने ऊपर नीचे खोल लिया, फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस पेंडिंग यहाँ पे लिखा हुआ है, मतलब यहाँ से हमारी तरफ से कुछ पेंडिंग है, जवाब देना हमारी तरफ से पेंडिंग है। तो इस पर हमने क्लिक करते हैं। यहाँ पे ये जो बोलना चाह रहा है आपसे, ये बोलना चाह रहा है कि बीस इक्कीस का आपको रेस्पॉन्स देना है। आपको दस मिनट है उससे ज़्यादा भी लग सकती है रेस्पॉन्स देने में। दूसरा, आप फ्यूचर में आपके रेस्पॉन्स को चेंज भी कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैंने बताया था आपके बहुत सारे सवाल होंगे, गलत हो गया तो क्या करना है, फ्यूचर में क्या चेंज कर सकते हैं, नहीं कर सकते, तो बिल्कुल आप फ्यूचर में आपका रेस्पॉन्स रिवाइज कर सकते हैं। दूसरा मैंने बोला था कि क्या ये मैंडेटरी है देना, तो दोस्तों एज सच कहीं भी ऐसा लिखा हुआ नहीं है मैंडेटरी है, बट गवर्नमेंट ने पैच पेज लास्ट टाइम जो E-campaign चलाया था उसमें ये कहा था कि हमें आपका कोऑपरेशन चाहिए, आपका सपोर्ट चाहिए। बेसिकली डिपार्टमेंट के पास जो इन्फॉर्मेशन गई है ये इन्फॉर्मेशन वो हमसे बस कंफर्म कराना चाहती है कि क्या वो इन्फॉर्मेशन सही तो है क्या कहीं। तो अगर आपके केस में इन्फॉर्मेशन सही है तो आपको एग्री करना है, अदरवाइज डिसएग्री करना है। वीडियो में आगे बढ़ते रहिए, आगे हम बढ़ रहे हैं, आगे आपको हर एक चीज़ का जवाब मिलने वाला है। इसको बेसिकली यहाँ पे आपको ओके करना है। यहाँ बताने का मेरा मकसद यही था कि आप फ्यूचर में अभी जो भी आप रेस्पॉन्स दोगे आप उसको फ्यूचर में रिवाइज भी कर सकते हैं। अब हम चलते हैं अपनी वीडियो पे आगे की तरफ। आपको यहाँ पे ओके करना है दोस्तों। जैसे आप ओके करोगे आपके जो भी ट्रांजेक्शन था सिस्टम आपको यहाँ पे दिखाएगा। अब जैसे हमारी इस पार्टी के केस में जो ट्रांजेक्शन दिखा रहा है, एक बिजनेस ट्रांजेक्शन दिखा रहा है कुछ 15 करोड़ का, एक सेल ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी दिखा रहा है, एक परचेज ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी दिखा रहा है। तो दो ट्रां-, तीन में से दो ट्रांजेक्शन तो मुझे ओके लग रहे हैं, ऑल्दो हमें चेक करने पड़ेंगे कि क्या हमने ऐसा किया है। अभी मुझे इमीडिएट याद है कि मैंने परचेज ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी तो बिल्कुल किया है, जी हाँ मैंने इमूवेबल प्रॉपर्टी खरीदी है 50 लाख की। तो इस रेस्पॉन्स का मुझे क्या करना है भैया, एग्री है आपने खरीदी है, कोई दिक्कत ही नहीं है, तो आप इस रेस्पॉन्स को ओके कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि इस रेस्पॉन्स से आप सही, अ, सहमत नहीं हो तो आप इसको डिसएग्री भी कर सकते हो। ओके कैसे करना है, डिसएग्री कैसे करना है, ये भी वीडियो के अंत तक आपको पता चलने वाला है दोस्तों। तो स्टिल अगर मैं वापस से आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारी कोशिश रहती है कि चैनल पे हम डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ आपके लिए अपडेट्स लेके आते रहते हैं दोस्तों, जिससे किसी भी तरह की कोई इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ होती है वो आपसे ना छूटे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। अब हम बढ़ते हैं वीडियो पे आगे की तरफ कि हमें आगे करना क्या है। अब जैसे मैं बोलता हूं आपको परचेज ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी से मैं 100% एग्री हूं। ये जो परचेज ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी मैंने 50 लाख की खरीदी है, जी बिल्कुल खरीदी है, तो मैं इससे एग्री कर रहा हूं। तो अब एग्री कर रहा हूं तो मुझे क्या करना है इसमें, क्या मुझे यहाँ पे अपनी सहमति दे देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए? तो दोस्तों अगर आपने कोई ट्रांजेक्शन किया है वो यहाँ रिफ्लेक्ट हो रहा है तो सहमति देने में कोई आपत्ति है ही नहीं, आपको बिल्कुल जवाब देना चाहिए, आपको 100% इसका रिस्पॉन्स देना चाहिए। तो चलते इसका रिस्पॉन्स कैसे देना है दोस्तों, तो आपको यहाँ पे जो एरो बटन दिख रहा है इस एरो बटन पे आके आपको क्लिक करना है। जी हाँ दोस्तों, तीनों में से जिसको भी आप अभी रिस्पॉन्स देना चाहते हो तीनों का एक साथ भी देख सकते हो आप एक एक करके एक ही बार में। तो आपको जिस पे भी अभी आप रिस्पॉन्स देना चाहते हो आपको उस पर क्लिक करना है। तीनों ट्रांजेक्शन में बिजनेस ट्रांजेक्शन हुआ, सेल ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी हुआ, परचेज ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी हुआ। तो आपको अभी जैसे हम बढ़ेंगे आगे परचेज ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी की तरफ, तो परचेज ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी का हम देने आपको जा रहे हैं, इस पे हमें क्लिक करना है दोस्तों। जैसे ही क्लिक किया, अब बकायदा यहाँ पे पूरी डिटेल ये दिखा रहा है सिस्टम कि परचेज ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी के ये जो डिटेल है गवर्नमेंट के पास ये कैसे गई। एक टीडीएस फॉर्म फाइल हुआ था 26 क्यूबी और सेक्शन 194 आईए में तो टीडीएस जमा कराया था और 26 क्यूबी के थ्रू हमने चालान का पेमेंट किया था। हम सबको पता है 50 लाख के आसपास, 50 लाख से ऊपर जब वैल्यू की प्रॉपर्टी खरीदी जाती है तो टीडीएस जमा कराया जाता है। जैसे ही पिछले स्टेप में हमने उस एरो पे क्लिक किया था, अभी हमें इसको टिक करना है। इसको टिक करने के बाद हमें बल्क रेस्पॉन्स वाले सेक्शन में आना है, जो सेलेक्ट का ऑप्शन आ रहा है इस पे से दो ऑप्शन दिखेंगे, इन्फॉर्मेशन इज करेक्ट और इन्फॉर्मेशन इज डिनाइड। हमारी इन्फॉर्मेशन करेक्ट है तो information is correct option A हमने सेलेक्ट किया और इसको हम सबमिट करने जा रहे हैं। ये पूछ रहा है आप सबमिट कर रहे हो, कंफर्म कर रहे हो, ओके कर दिया, thanks for confirming the information. तो ये इन्फॉर्मेशन हम अब सरकार को कंफर्म कर चुके हैं कि पोर्टल पे जो 50 लाख की परचेज आ रही है, जी हाँ वो 100% ओके है, हमारी तरफ से कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहो तो इसको फ्यूचर में चेंज भी कर सकते हो। आप देखिए बल्क ऑप्शन में इन्फॉर्मेशन इज डिनाइड का ऑप्शन आ रहा है तो वहां जाके आप इसको डिनाइड भी कर सकते हो। वापस शुरू से मैं आपको लेके चलता हूँ। आप अभी ये टिक आ रहा है ग्रीन टिक इस पे, तो इसका मतलब है कि हम रेस्पॉन्स सबमिट कर चुके हैं। एक बार के लिए हम रेस्पॉन्स सबमिट कर चुके हैं। आप चाहो तो जहाँ यहाँ जाके रेस्पॉन्स समरी भी देख सकते हो। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे रेस्पॉन्स समरी खुल जाएगी कि किस किस का आपने क्या क्या रेस्पॉन्स दिया है। अभी हम उस चीज़ में नहीं जा रहे हैं, अभी हमें ताज़ा ताज़ा याद है कि भैया मैंने जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे रेस्पॉन्स को सबमिट ओके किया था कि हाँ इन्फॉर्मेशन करेक्ट है, जबकि एक्चुअल में गलत थी तो मुझे चेंज करना है तो मुझे क्या करना चाहिए चेंज। तो वापस से आपको वही प्रोसेस फॉलो करनी है, इसी एरो पे टिक करना है आपको। रिफ्रेश करके शुरू से दिखा रहा हूँ, इसी एरो पे आपको क्लिक करना है। ये ऑलरेडी टिक्ड है, आपको जाना है इन्फॉर्मेशन इज डिनाइड पे आपको क्लिक करके सबमिट कर देना। जी हाँ दोस्तों, ये जो बी ऑप्शन आ रहा है यहाँ इन्फॉर्मेशन इज डिनाइड, इस पे जाके आपको सबमिट कर देना है, तो वो रेस्पॉन्स आपका हो जाएगा डिसएग्री कि नहीं भैया ये मेरा नहीं है जवाब, मेरा जवाब तो यही है कि इन्फॉर्मेशन सही नहीं है, इन्फॉर्मेशन गलत है दोस्तों। तो आई बिलीव आपको ये वीडियो काफ़ी हद तक पसंद आया होगा, डेफिनेटली पसंद आया होगा आपको ये वीडियो। तो दोस्तों आपने इसमें आपके सारे सवालों का जवाब मिला आपको कि देना जरूरी है या नहीं। ऑल दो कहीं ये नहीं लिखा मैंडेटरी है, बट मैं यही कहूँगा आपको 100% मैं यही रिकमेंड करूँगा कि आपको इसका जवाब देना चाहिए। दूसरी चीज़ जो मैं आपको, जो मैंने आपसे डिस्कस करी वो ये डिस्कस करी कि क्या रेस्पॉन्स देने के बाद हम उससे उसको चेंज भी कर सकते हैं। जी हाँ, आप रेस्पॉन्स देने के बाद आपको लगता है आपने गलत रेस्पॉन्स दिया है तो आप बिल्कुल इसे चेंज कर सकते हैं। कहीं भी किसी भी प्रकार की कोई तकलीफ आपको उसमें नहीं है, ना ही इसमें कोई तकलीफ आपको आगे वानी, आने वाली है अगर आप रेस्पॉन्स चेंज करते हो तो। हाँ, बट मैं ये जरूर करना चाहूँगा कि एक बार में आप अगर सही से भर देते हो तो ज़्यादा अच्छा है। क्या एक से ज़्यादा ट्रांजेक्शन आए हुए हैं उनका एक साथ रेस्पॉन्स देना जरूरी है? जी नहीं, आप अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग चीज़ें वेरीफाई करके अलग-अलग तरीके से रेस्पॉन्स दे सकते हो। कहीं भी कोई भी कतई चीज़ मैंडेटरी नहीं है दोस्तों। क्या आपको इस मैसेज से डरने की जरूरत है? जी नहीं, आपको इस मैसेज से डरने की जरूरत नहीं है। बट हाँ, कहीं कोई हाई वैल्यू ट्रांजेक्शन है आपका जो यहाँ भी रिपोर्ट हो रहा है दोस्तों, इवन यहाँ रिपोर्ट नहीं भी हो रहा है, तो मैं आपको ये कहूँगा आप आपकी जो आईटीआर है वो समय से भरे और उसको सही ढंग से चेक करते हुए भरे। कहीं यहाँ पे तो हाई वैल्यू ट्रांजेक्शन को आप एक्सेप्ट कर चुके हो, बट आप जो आपकी आईटीआर भरने जा रहे हो उसमें वो ट्रांजेक्शन कहीं रिफ्लेक्ट नहीं आ रहा, तो आपको दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है दोस्तों। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, मुझे उम्मीद आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नए वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।